गुड मॉर्निंग बच्चों, मैं Usha Kiran आज आप लोगों के लिए Sanskrit के चैप्टर फोर का part 2 लेकर उपस्थित हुई हूँ। बच्चों, कल मैंने पार्ट फोर के का पार्ट वन वीडियो आप लोगों को सेंड किया था, जिसमें मैंने इस पाठ का हिंदी आप लोगों को समझाया था। आज हम लोग इसी पाठ के प्रश्न उत्तर को करेंगे। आप लोग अपनी अपनी बुक निकाल लीजिए और अपनी बुक में ही ध्यान से वीडियो से देखकर सारे प्रश्न उत्तर को बुक में भर लीजिएगा। और उसके बाद मैं जिस क्वेश्चन को बोलूँगी उसे सिर्फ आपको कॉपी में बनाएंगे, बाकी सारे क्वेश्चन आंसर आपके बुक में ही रहेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले हमारा क्वेश्चन स्टार्ट है क्वेश्चन नंबर टू से। एक पदेन उत्तरत, माने एक पद में यानी एक शब्द में उत्तर देना है। इसमें क है, महात्मा गांधी महोदयस्य संपूर्ण नाम किम आसीत्? महात्मा गांधी महोदय का पूरा नाम क्या था? तो आंसर होगा बच्चों मोहनदास करमचंद गांधी। ख है, तस्य पितुः किम नाम आसीत्? उनके पिता का क्या नाम था? तो पिता का नाम था बच्चों करमचंद गांधी। तस्य पत्नी कीदृशी आसीत्? मतलब उनकी पत्नी कैसी थी? हिंदी में आप लोगों ने पढ़ा था कि उनकी पत्नी जो थी वो ईश्वर की बहुत भक्त तो थी ही, साथ ही साथ वो स्नेहशील स्वभाव ली और पतिव्रता थी। तो यहाँ आंसर होगा आपको एक वर्ड में देना है कि उनकी पत्नी कैसी थी, तो पतिव्रता। घ है, कह सह कारागारे प्रेषिता, माने किसके द्वारा वे जेल में भेजे गए, यानी किन लोगों ने उन्हें जेल में भेजा? तो आंसर होगा आंग्लेय, माने अंग्रेजों के द्वारा। क्या आंसर होगा? आंग्लेय, माने अंग्रेजों के द्वारा। फिर है, कस्मिन् नगरे गांधिना अधिवक्त्री कार्यम प्रारब्धम। कस्मिन् नगरे माने किस नगर में गांधी ने अधिवक्त्री कार्यम माने वकालत का काम प्रारंभ किया? तो आंसर होगा बच्चों मुंबई नगरे, माने मुंबई शहर में। अब है क्वेश्चन नंबर थ्री, पूर्ण वाक्येन उत्तरत, पूरे वाक्य में उत्तर देना है। पहला है, महात्मा गांधी राष्ट्रपिता कथम अभवत, माने महात्मा गांधी राष्ट्रपिता कैसे बने? तो इसका आंसर होगा गांधी महोदय एव स्वतंत्र राष्ट्रस्य जनकः अस्ति, अतः स राष्ट्रपिता अभवत्। गांधी महोदय एव माने गांधी महोदय ही स्वतंत्र राष्ट्रस्य माने स्वतंत्र राष्ट्र के जनकः अस्ति माने पिता हैं, अतः स राष्ट्रपिता अभवत्, इसलिए वे राष्ट्रपिता बने। सेकंड है, तस्य पत्न्याः किम नाम आसीत्? उनकी पत्नी का क्या नाम था? तो आंसर होगा तस्य पत्न्याः नाम कस्तूरबा आसीत्। उनकी पत्नी का नाम कस्तूरबा था। ग है महात्मा गांधी न जन्म कुत्र अभवत्? महात्मा गांधी का जन्म कहाँ हुआ था? महात्मा गांधी न जन्म पोरबंदर नाम के स्थाने अभवत्, माने पोरबंदर नामक स्थान में हुआ था। महात्मा गांधी का जन्म पोरबंदर नामक स्थान में हुआ था। तो महात्मा गांधी न जन्म पोरबंदर नाम के स्थाने अभवत्। फिर है कह तस्य हत्याम अकरोत्, किसने उनकी हत्या की थी? तो आंसर होगा बच्चों नाथूराम गोडसे तस्य हत्याम अकरोत्, मतलब नाथूराम गोडसे ने उनकी हत्या की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है पाठात शब्दान चित्वा रिक्त स्थानानि पूरयत, माने पाठ से उचित शब्द चुनकर रिक्त स्थान को भरना है। तो पहला है क इसमें तस्य आत्मा आसीत, तो यहाँ भराएगा महान। सह लोकम पाठम अपाठयत, तो आंसर होगा सत्या हिंसयोः। तस्य पितुः नाम आसीत, तो यहाँ भराएगा करमचंद गांधी। तस्य माता ईश्वरस्य आसीत, तो आंसर होगा परमोपासिका। तेन मुंबई नगरे कार्यम प्रारब्धम, तो यहाँ भराएगा अधिवक्ता याह। महात्मा गांधी भारतम स्वतंत्रम अकरोत्, तो यहाँ होगा बच्चों अहिंसा बलेन। तो आप लोग ध्यान से वीडियो में से देख के, गलती नहीं हो भरने में, ध्यान से देख के अपनी अपनी बुक में भरिएगा कि कहीं भी लिखने में कोई मिस्टेक ना हो। अब है next question, question number five, निम्नलिखित पदानाम संधि विच्छेदम कुरुत, माने निम्नलिखित पदों का संधि विच्छेद करना है। इसमें पहला है महात्मा, तो महात्मा का होगा महाजोड़ आत्मा। सदैव, सदा जोड़ एव। सत्याहिंसा, तो हो जाएगा सत्य जोड़ अहिंसा। परमोपासिका, परम जोड़ उपासिका, परम जोड़ उपासिका। कदापि, कदा जोड़ अपि। प्रत्यागत्य, प्रतिजोड़ आगत्य, प्रतिजोड़ आगत्य। तो ध्यान से लिखने में कोई मिस्टेक नहीं हो।
नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर है सिक्स। इसमें है मंजूषा या उचित पदेन रिक्त स्थानम पूरयत, यानी ब्रैकेट में जो शब्द दिया हुआ है उसमें से सही शब्द चुन के आपको रिक्त स्थान को भरना है। इसमें क है तस्य माता आसीत, माने उनकी माता थी। तो यहाँ तीन ऑप्शन है, उपासक, उपासिका या उपासकम। तो सही आंसर होगा उपासिका। चूंकि माता के लिए आया है, माता स्त्रीलिंग शब्द है, इसलिए उपासिका होगा। राष्ट्रस्य जनक आसीत, तो यहाँ हो जाएगा स्वतंत्रस्य, स्वतंत्रस्य में टिक लगाएंगे। फिर है कस्तूरबा आसीत, तो यहाँ भी हो जाएगा स्नेहशीला। फिर है भारतम दृष्ट्वा सह अति खिन्नः अभवत्, तो यहाँ पर हो जाएगा बच्चों पीड़ितम, पीड़ितम सही आंसर है। फिर है पत्राणि पतंती, तो यहाँ हो जाएगा शुष्काणि। तो जिसमें जिसमें सही का चिन्ह लगाया हुआ है वो शब्द चुनकर यहाँ जो खाली स्थान दिया हुआ है इसमें भर लेना है। तो बच्चों इस तरह से आप, और क्वेश्चन नंबर सेवन जो है ये अभी आप लोगों को नहीं करना है, क्योंकि पहले आप लोग अच्छे से अनुवाद कैसे बनाया जाता है वो सीख लेंगे, तब ये क्वेश्चन आप लोगों को बनाना आएगा और तब आप लोग खुद से ये Sanskrit में जो अनुवाद है इसको कर लेंगे, इसलिए इसको अभी हम लोग नहीं करेंगे। इसमें टू से लेकर सिक्स तक का सारा क्वेश्चन आपको क्वेश्चन आंसर बुक में बनाना है। और क्वेश्चन नंबर टू जो है, सॉरी क्वेश्चन नंबर टू नहीं, क्वेश्चन नंबर थ्री पूरे वाक्य में आंसर दें, इसको आपको अपनी अपनी फेयर कॉपी में बनाना है। पूरे वाक्य में आंसर दें, इसको फेयर कॉपी में बनाना है। और साथ ही जो शब्दार्थ दिया हुआ है इस शब्दार्थ को भी आपको अपनी कॉपी में लिखना है। तो सबसे पहले आप हेडिंग डाल के शब्दार्थ लिखेंगे और शब्दार्थ लिखने के बाद फिर क्वेश्चन नंबर थ्री को अपनी कॉपी में बनाएंगे। तो शब्दार्थ एक बार मैं पढ़ के बता देती हूँ। शब्दार्थ है राष्ट्रपिता मतलब राष्ट्र के पिता, जानाति जानता है, अपाठयत पढ़ाया, परमोपासिका माने अति भक्ति करने वाली, अभक्षणीयम न खाने योग्य, प्रत्यागत्य लौटकर, अधिवक्ता माने वकील, प्रारब्ध माने शुरू, शुरू किया, आंग्लय माने अंग्रेजों के द्वारा, दृष्टवा माने देखकर, न विरता माने नहीं रुके। तो आप लोग सबसे पहले शब्दार्थ लिख के और उसके बाद फिर क्वेश्चन नंबर थ्री अपनी अपनी फेयर कॉपी में बना लीजिएगा।
तो इस तरह से आप लोगों का ये क्वेश्चन Lesson 4 जो है यह समाप्त होता है। और फिर हम लोग आगे का जो लेसन है अगले वीडियो में आगे के लेसन का अध्ययन करेंगे। और आप लोग ध्यान से अपनी पढ़ाई करते रहिए और जो भी चीज़ पढ़ाया जा रहा है उसके पढ़, उसे पढ़कर और साथ-साथ उसको याद करने की भी कोशिश कीजिए, क्योंकि स्कूल खुलते ही आपका फर्स्ट टर्म एग्जाम होगा और जितनी चीज़ पढ़ाई जा रही है फिर से पढ़ाई नहीं होगी और इन्हीं सब के अंदर से आपका एग्जाम लिया जाएगा। इसलिए आप लोग ध्यान से अपनी पढ़ाई को जारी रखिए। तब तक के लिए बच्चों गुड बाय।